नमस्कार, आप देख रहे हैं Kaalchakra और आपके साथ मैं हूं अभिलाषा पाठक। हमेशा की तरह हमारे साथ हैं प्रश्न कुंडली विशेषज्ञ पंडित सुरेश पांडे जी। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
आपकी यात्रा मंगलमय होगी या मुश्किलें बढ़ाएंगी, जानने के लिए देखिए Kaalchakra.
जी हाँ, हमारे शास्त्रों में यात्रा करने के लिए कुछ विशेष मुहूर्त, तिथियां और कई खास नियम बताए गए हैं। कई बार ऐसा होता है कि यात्रा के दौरान दुर्घटना होने से हमारे मन में बहुत सारे ख्याल आते हैं, जैसे कि आज हम क्यों घर से निकले, किसका मुंह देखकर निकले, आज हमारी किस्मत हमारे साथ नहीं है। लेकिन इन बातों के बावजूद क्या आपने कभी सोचा है कि आपने किस तिथि, किस मुहूर्त, किस प्रहर में यात्रा शुरू की थी? नहीं ना? तो आज का Kaalchakra ध्यान से देखिए, क्योंकि आज Kaalchakra में पंडित जी आपको बताने वाले हैं कि किन तिथियों में यात्रा करने से महालाभ मिलता है और किन तिथियों में की गई यात्रा हमें किसी मुसीबत में डाल सकती है। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें फोन कर सकते हैं। हमारा फोन नंबर है 01206652411। हम अपनी चर्चा को शुरू करें उससे पहले जान लेते हैं आज का शुभ मुहूर्त।
27 मार्च 2022 दिन रविवार। आज चैत्र कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि है, शाम 6:04 तक। इसके बाद एकादशी तिथि शुरू हो जाएगी। उत्तराषाढ़ नक्षत्र रहेगा दोपहर 1:32 तक। इसके बाद श्रवण नक्षत्र शुरू होगा। शिव योग रात 8:16 तक। इसके बाद सिद्ध योग शुरू होगा। आज पूरे दिन सर्वार्थ सिद्ध योग बना हुआ है और आज के कुछ अशुभ मुहूर्त भी हैं। जैसे रविवार है तो राहु काल रहेगा शाम 4:30 बजे से 6 बजे तक और यमगंड काल रहेगा दोपहर 12:27 से 1:59 तक और गुलिक काल दोपहर 3:31 से 5:04 तक और भद्रा शाम 6:04 तक है। इन अशुभ समयों में किसी कार्य का शुभारंभ या यात्रा के लिए प्रस्थान नहीं करना चाहिए। जय मां विंध्यवासिनी।
और आइए आज की महत्वपूर्ण चर्चा की हम शुरुआत करें तो क्या तिथि, वार, मुहूर्त, घड़ी या प्रहर का असर हमारी यात्रा पर पड़ता है, ये हम पंडित जी से जानते हैं। और अगर पड़ता है तो पंडित जी सबसे पहले हमें बताएं कि प्रतिपदा, द्वितीया और तृतीया ये तिथि कैसी मानी जाती है यात्रा करने के लिए?
देखो, हमारे यहाँ 16 तिथियां होती हैं। मैं अपने दर्शकों की जानकारी के लिए आपके माध्यम से बताना चाहूँगा अभिलाषा, 16 तिथियां होती हैं।
जी
लोग कहते हैं कि चंद्रमा में 16 कला होती है।
हम्म।
ये कला क्या है? 16 तिथियां जो घटती बढ़ती हैं, यही चंद्रमा की कला है।
हम्म।
कुछ लोग ये कहते हैं कि भगवान कृष्ण जो है 16 कला के अवतारी थे और भगवान राम 12 कला के अवतारी थे।
जी।
तो 12 कला का अवतार और 16 कला का अवतार का मतलब ये नहीं सोच लेना चाहिए कि भगवान कृष्ण का जीवन श्रेष्ठ था, भगवान राम का जीवन उनसे कमजोर था, ये नहीं सोचना चाहिए।
हम्म।
भगवान राम ने सूर्यवंश में जन्म लिया था और सूर्य की 12 रश्मियां होती हैं, इसलिए भगवान राम को 12 कला का माना गया।
जी। हम्म।
और भगवान कृष्ण ने यदुवंश में जन्म लिया था, यदुवंश में जन्म लिया था भगवान, और वो चंद्रवंश था और चंद्रवंश में एक चंद्रमा की 16 कलाएं होती हैं, इसीलिए 16 कला के अवतारी भगवान कृष्ण को माना जाता है।
जी।
तो आज हम बात तिथि की कर रहे हैं, प्रतिपदा, द्वितीया और तृतीया तिथि के बारे में बात कर रहे हैं और बल्कि सब तिथि के बारे में बात कर रहे हैं। यात्रा करते समय तिथि का बहुत महत्व होता है। शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि के दिन यात्रा मंगलकारी नहीं मानी जाती है। उसका कारण होता है चंद्रबल बिल्कुल क्षीण होता है। अमावस्या का चंद्रमा प्रतिपदा के दिन बिल्कुल क्षीण होता है, चंद्रमा में कोई जान ही नहीं होती। इसलिए ये यात्रा या इस दिन कोई काम शुरू करना मंगलकारी नहीं माना जाता है। लेकिन आज के कार्यक्रम के लिए आपको कागज कलम हाथ में उठाना पड़ेगा, क्योंकि आज के कार्यक्रम में मैं थोड़ी सी ज्योतिष आपको सिखाऊंगा और आप कागज कलम अगर नहीं रखेंगे तो शायद ये मिस कर जाएंगे। जो अच्छे अच्छे ज्योतिषी लोगों को नहीं पता है, आज वो मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप इसके बारे में एक सफल ज्ञान अर्जित कर लें। तो शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि में यात्रा ना करें। शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष की द्वितीया के दिन यात्रा करना शुभ होता है। ऐसी यात्राएं व्यक्ति को हमेशा लाभ देती हैं, कार्यों में सफलता प्रदान करती हैं। शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि के दिन यात्रा करने से विजय प्राप्त होती है। कानूनी मामलों के लिए अगर आपको कहीं जाना है तो शुक्ल या कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि के दिन ही आपको यात्रा करनी चाहिए। अब आ जाइए, एक तो तिथि की बात हो गई, केवल तिथि से ही यात्रा का निर्धारण नहीं होता। दो चीजें और, एक तो चंद्रवास और दूसरे योगिनीवास। चंद्रवास क्या कहता है, अब लिखिए। मेषे च सिंहे धनु पूर्व भागे, मेषे च सिंहे धनु पूर्व भागे वृखे च कन्ये मकरस्तु जामे युग्मे तुले कुंभ शशि प्रतीच्याम करकाली मीने दिशतो चरस्याम। मेष, सिंह और धनु राशि का चंद्रमा होगा तो पूरब में होगा। वृषभ, कन्या और मकर राशि का चंद्रमा होगा तो दक्षिण दिशा में होगा। मिथुन, तुला और कुंभ का चंद्रमा होगा तो पश्चिम दिशा में होगा। और कर्क, वृश्चिक और मीन राशि का चंद्रमा होगा तो उत्तर दिशा में होगा। ये क्यों देखा जाता है? सन्मुखे अर्थलाभश्च दाहिने सुख संपदा वामे सुख विनाशाय पृष्ठे चंद्रधनक्षय। अगर चंद्रमा आपके यात्रा करते समय सामने पड़ रहा है तो आपको पैसे का लाभ होगा। अगर आपके दाहिने पड़ रहा है तो सुख संपदा आपको प्राप्त होगी। बामे सुख विनाशाय, अगर बाएं चंद्रमा पड़ रहा है तो सुख का नाश होगा। पृष्ठे चंद्र धनक्षय, अगर पीछे चंद्रमा है तो आपके धन का नाशक हो जाएगा। तो एक चीज तो ये नोट कर लीजिए, अगर आपको चंद्रवास पता लग गया, चंद्रमा का पता लग गया, तो एक बहुत बड़ी चीज आपने जान ली। अब दूसरी बात ऐसी बताऊंगा जिसे सुनकर आप भी हंसोगे। मैं सन 82 में बम्बई गया था, तो वहाँ मैं अपने एक रिश्तेदार के साथ, अपने बहन के ससुर के साथ एक बहुत बड़े ज्योतिषी से मिलने गया। तो हमारे बहन के ससुर जी थे, बताया कि ये लड़का जो है ज्योतिष करता है, इसको ज्योतिष की बहुत जानकारी है, और बहुत बड़े विद्वान थे। और उनके सामने हमारा तो कुछ भी औकात नहीं था, लेकिन अब इन्होंने कहा तो उन्होंने हमसे छूटते ही पूछा कि भाई बताओ, अष्टमी को योगिनी कहाँ रहेगी? तो हमने कहा पू अनदप बाई यही विधि योगिनी जाई। हमने कहा अष्टमी को योगिनी ईशान कोण में रहेगी। कहनी क्या कहा तूने? हमने कहा पू अनदप बाई यही विधि योगिनी जाई। कहनी इसका मतलब? हम कहा इसका मतलब ये होता है, पू माने पूरब, ऊ माने उत्तर, अ माने अग्निकोण, द माने दक्षिण, न माने नैऋत्य कोण, प माने पश्चिम, व माने वायव्य कोण और ऊ माने उत्तर दिशा। ये 8 दिशाएं हैं। परिवार से लेकर के अष्टमी तक ऐसे ही योगिनी जाती है, फिर नवमी से पूरब दिशा में हो जाती है। कहे भैया हम तुम्हारा कुछ पूछने लायक और तुम्हें कुछ बताने लायक नहीं है, तुम तो अलग ज्योतिष की रचना करके चल रहे हो। तो चूंकि श्लोक इसका बड़ा कठिन है, मुझे याद नहीं हो रहा था, तो मैंने उसका पहला पहला अक्षर लिख करके वही याद कर लिया था, और वही मैं चाहता हूँ आप भी याद कर लें। पू उ अ न द प बा ई, यही विधि योगिनी जाई। अगर पूरब दिशा है तो योगिनी, अगर परिवा तिथि है तो योगिनी कहाँ रहेगी? पूरब दिशा में रहेगी। सन्मुखे योगिनी सन्मुखे द्यूते गमे युद्धे च मृत्युदा अशुभा वाम भागस्था पृष्ठे दक्षे जयप्रदा। योगिनी अगर दाहिने और आपके पीछे रहेगी तो आपकी सारी मनोकामना पूरी होगी। योगिनी अगर बाएं और सन्मुख हो गई तो नाश कर देगी। तो इसलिए केवल न तिथि देख करके यात्रा ना करें, योगिनी का विचार जरूर करें और योगिनी के साथ चंद्रवास का विचार जरूर करें। अगर ये दोनों विचार होंगे तो पक्का है जहां जहां आपके कदम पड़ेंगे सफलता आपके कदम चूमेगी। तो मुझे विश्वास है कि आपने योगिनी के बारे में जरूर लिख लिया होगा। पु उ अ न द प बा ई, यही विधि योगिनी जाई। और चंद्रवास का भी विचार आपने कर लिया होगा। अब तिथियों के विचार पर आप आगे बढ़ते हैं। तिथियों की संज्ञा है, ज्योतिष शास्त्र में तिथियों की 5 संज्ञा है। जैसे परिवा छठ एकादश नंदा, परिवा छठ और एकादश तिथि हो तो नंदा तिथि, दूज द्वादश सप्तम भद्रा, द्वितीया सप्तमी और द्वादशी हो तो भद्रा तिथि होती है। तृतीय अष्टम एकादश जया, तीसरे और आठवीं और एकादशी की तिथि हो तो जया संज्ञक, और चौथ चतुर्दश नवमी रिक्ता, चौथ चतुर्दशी और नवमी हो तो रिक्ता तिथि होती है। और पंचमी दशमी पूर्णिमा पूर्णा, पंचमी दशमी पूर्णिमा और पूर्णा, ये मतलब कि जो है पूर्णा तिथि है। तो ये 5 इनकी संज्ञाएं हैं और इसमें अमावस्या को कैलकुलेट नहीं किया गया है, इसलिए कि अमावस्या के दिन यात्रा वगैरह वर्जित है। इन सब चीज़ों का ज्ञान रखने के बाद ज्योतिष का पूर्ण रूपेण आनंद और ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। जय मां विंध्यवासिनी।
तो किस तिथि, मुहूर्त और प्रहर में यात्रा करनी चाहिए, इसके बारे में विस्तार से पंडित जी हमें बता रहे हैं और साथ ही राशिफल भी हम जानेंगे। तो आइए उसकी शुरुआत करते हैं। पहली राशि है मेष राशि। कैसी रहेगी इनकी आर्थिक स्थिति, कामकाज, रिश्ते और सेहत, साथ ही क्या है आज का इनके लिए उपाय, शुभ अंक और शुभ रंग जानते हैं।
देखिए, अगर आपकी मेष राशि है तो थोड़ा सा ट्रांजिट तो बदला है। ट्रांजिट ये बदला है, माने ग्रह गोचर ये बदला है कि आपके व्यय भाव में सूर्य के साथ साथ नीच राशि में बुध विद्यमान है और बुध आपके राशि में पराक्रम का भी स्वामी होता है, साहस का भी स्वामी होता है। तो ऐसे में अगर देखा जाए तो हम ये कह सकते हैं कि आज मेष राशि के जातकों के जीवन में खर्च बढ़ने की संभावना बनी हुई है। दूसरी बात ये कहना चाहूंगा कि चंद्रमा से जो आपके राशि स्वामी की स्थिति है वो 14 डिग्री के अंतर पर है, अर्थात कोई बड़ी सफलता आपको मिलने वाली है, लेकिन लालच मत करिए। और चंद्रमा की जो स्थिति हो रही है उसके आधार पर दुविधा बढ़ने से सही समय पर आप फैसला नहीं ले पाएंगे।
और अगर फैसला लेने में आपको तकलीफ हो रही है तो आप ओम नमः शिवाय करिए, नहीं तो नुकसान होगा। पारिवारिक जिम्मेदारियों को बिल्कुल मत भूलिए। खान पान पर ध्यान दीजिए। सेहत में गिरावट हो सकती है, इसलिए सोच समझकर दूसरों की मदद करिए। किसी भी के साथ कोई प्रकार का वाद विवाद न करिए। शुभ अंक आपके लिए 6 होगा, शुभ रंग आपके लिए बादामी होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
और मेष के बाद बारी आती है वृषभ राशि वालों की, तो कैसी रहेगी इनकी आर्थिक स्थिति, कामकाज, रिश्ते और सेहत, किन बातों का इनको रखना है ख्याल, आइए जानते हैं।
देखिए, वृषभ राशि के जातकों को बताना चाहूंगा कि आपके राशि से व्यय भाव में राहु की स्थिति है, लेकिन आपका धनेश बुध जो है वो आय भाव में बैठा हुआ है, इसलिए आमदनी में तो वृद्धि की संभावना पूर्ण रूपेण बनी हुई है। चाहे जैसे आमदनी बढ़ेगी बढ़ेगी। कामकाज की बात अगर है तो आप जान लीजिए कि नए संपर्क से कारोबार में वृद्धि होगी। परिवार और दोस्तों के साथ अच्छा समय बिताएंगे। बच्चों की सेहत की चिंता सताएगी। आज आपको चाहिए कि अपने दिमाग का प्रयोग करें, केवल दूसरों के चिकनी चुपड़ी बातों में ना आए। लाल चंदन पानी में डाल करके हर हर गंगे कहते हुए स्नान करिए। शुभ अंक आपके लिए 4 होगा, शुभ रंग आपके लिए नीला होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
तो यात्रा करने के लिए कौन सी तिथि शुभ होती है और कौन सी तिथि अशुभ, हम यही पंडित जी से जान रहे हैं। तो आइए उनसे समझते हैं कि चतुर्थी, पंचमी और षष्ठी तिथि कैसी है। तो पंडित जी, इन तिथियों के बारे में भी बताएं कि कौन सी तिथि पर यात्रा करनी चाहिए और किस तिथि पर यात्रा से बचना चाहिए।
देखिए, फिर आपसे कह रहा हूं कि केवल तिथियों को देख के यात्रा मत करिएगा, तिथियों के साथ योगिनी और चंद्रमा का विचार जरूर देखिएगा। हमारा प्रोग्राम आज तिथियों पर है, इसलिए हम तिथि की बात कर रहे हैं, लेकिन इसके साथ चंद्रमा और योगिनी को भूलना नहीं है। और चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी इन तिथियों में जो लोग यात्रा करते हैं उनके ऊपर क्या इफेक्ट होता है ये मैं आपको बताना चाहूँगा। शुक्ल पक्ष की और कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि के दिन यात्रा करना अशुभ माना गया है। क्यों? चतुर्दश नवमी रिक्ता, ये रिक्ता तिथि है। रिक्त माने होता है खाली, रिक्ता माने जो खाली हो, अर्थात छूछी। कहते हैं ना छूछी तो के कौन पूछी, माने जिसके हाथ में कुछ ना हो वो छूछा होता है। तो ये क्या है? रिक्ता तिथि है। रिक्ता सर्वत्र निंद्यते। चौथ, चतुर्दश और नवमी ये किसी भी कार्य के लिए तिथि अच्छी नहीं होती, चाहे विवाह शादी हो, चाहे पढ़ने जाना हो, और चाहे तिलक हो, चाहे गोद भराई हो, चाहे जनेऊ का संस्कार हो, चाहे मुंडन हो। चौथ, चतुर्दशी और नवमी इन तीन तिथियों में कोई कार्य नहीं किया जाता है।
इस तिथि में यात्रा करने से बड़ी रुकावटें और अनहोनी के योग बनते हैं। शुक्ल पक्ष या कृष्ण पक्ष की पंचमी के दिन यात्रा अगर की जाए तो वो लाभकारी होती है। अगर आप पंचमी तिथि में घर से निकल रहे हैं और पंचमी तिथि है तो सफलता जरूर मिलेगी। दक्षिण दिशा में योगिनी होती है। अगर उत्तर दिशा की यात्रा करें आप पंचमी तिथि को, या पूरब दिशा की यात्रा करें तो आपकी सारी मनोकामना पूरी हो जाएगी। मनचाहा फल, अगर षष्ठी तिथि में आप यात्रा कर रहे हैं तो मनचाहा फल आपको कभी नहीं मिलेगा। षष्ठी तिथि में शुरू की गई यात्रा का सेहत पर भी बुरा प्रभाव पड़ता है। इस बात को बहुत ही ध्यान में रखने की जरूरत है। षष्ठी तिथि पर अगर आप यात्रा करते हैं तो निसंदेह थोड़ा सा इसका स्वास्थ्य पर बैड इफेक्ट पड़ता है। परिवा छठ एकादश नंदा, ये नंदा तिथि है, लेकिन ये रिक्ता तिथि की तरह अशुभ नहीं है, इसलिए आवश्यकता पड़ने पर ये ग्राह्य हो सकती है। जय मां विंध्यवासिनी।
और आइए अब बात करेंगे हम मिथुन राशि की, कैसा रहेगा इनका आज का पूरा दिन और किन बातों का इन्हें रखना है आज के दिन ख्याल।
मिथुन राशि का स्वामी बुध इस समय सूर्य के साथ दसम भाव में गोचर कर रहा है और धन भाव का स्वामी चंद्रमा धन भाव को पूर्ण दृष्टि से देख रहा है और चंद्रमा और बुध की स्थिति तृतीय एकादश स्नेह दृष्टि से इत्थसाल हो रहा है। इसलिए आज मिथुन राशि के जातकों को आर्थिक लाभ होकर रहेगा और तो और आपके काम की भी तारीफ होगी, जिससे आपका मनोबल बढ़ेगा और परिवार को आप समय दे पाएंगे। आज आपकी सेहत अच्छी रहने वाली है। बस समय की बर्बादी मत करिएगा, बड़े बुजुर्गों का सम्मान करिएगा और किसी का उपहास या मजाक मत बनाइएगा। शुभ अंक आपके लिए 6 है, शुभ रंग आपके लिए आसमानी है। जय मां विंध्यवासिनी।
मिथुन राशि के बाद इंतजार कर रहे हैं कर्क राशि के लोग और जानना चाहेंगे कि उनकी आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी, किन बातों का उनको ख्याल रखना है और सेहत से जुड़ी बातें भी जानते हैं। कर्क राशि का राशिफल।
कर्क राशि के जातक जान लें कि आपके धन भाव का स्वामी हर समय सूर्य होता है और आपके आय स्रोत का स्वामी शुक्र होता है। सूर्य और शुक्र का इत्तेसाल हो रहा है, इसलिए आज आपको अचानक धन प्राप्ति का योग बन रहा है और सामाजिक कार्यों में भी भाग लेने का शुभ अवसर आपको प्राप्त होगा। परिवार में सुख शांति का माहौल रहेगा और शारीरिक स्वास्थ्य बिगड़ने ना दें, स्वास्थ्य पर ध्यान रखें। वाहन से लापरवाही न करें, दुर्घटना हो सकती है, सतर्क होकर के यात्रा करें। 2 दाने मिश्री और सौंफ का सेवन भोजन करने के बाद करें। शुभ अंक आपके लिए 8 होगा, शुभ रंग आपके लिए पीला होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
तो किस तिथि में यात्रा करने से आएगी बस रुकावटें ही रुकावटें और किस तिथि में यात्रा करने से सफल होंगे आपके सभी काम, इन सभी बातों से पर्दा उठाएंगे पंडित जी और देंगे आपको सबसे सटीक जानकारी। आज Kaalchakra का विषय बेहद ही खास है, जो आपके भविष्य, आपकी तरक्की, आपकी सेहत और आपकी सुरक्षा से सीधे जुड़ा हुआ है। तो आज Kaalchakra में पंडित जी आपको बता रहे हैं कि किस तिथि में यात्रा करने से आपकी किस्मत संवर जाएगी और कौन सी तिथि यात्रा करने के लिए बिल्कुल भी शुभ नहीं है। तो चलिए चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं सप्तमी, अष्टमी, नवमी और दशमी तिथि की। तो इन तिथियों में कौन सी तिथि पंडित जी यात्रा के लिए शुभ है और कौन सी तिथि अशुभ?
देखिए, इन तिथियों में कौन सी यात्रा के लिए शुभ है, कौन सी अशुभ है, इस विषय पर विचार अगर करें तो शुक्ल पक्ष या कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि के दिन से शुरू की गई यात्रा से धन लाभ होता है। ऐसे में इस तिथि को यात्राएं धनदायक होती हैं और इस तिथि में योगिनी जो होती है वायव्य कोण में होती है, उत्तर पश्चिम के कोने में होती है सप्तमी के दिन। इस दिन जो लोग दक्षिण पूर्व दिशा की तरफ यात्रा करते हैं या फिर जिन लोगों की यात्रा दक्षिण दिशा के लिए होती है, वो लोग सफलता उनके कदम चूमती है। शुक्ल पक्ष या कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि के दिन शुरू की गई यात्रा तनाव बढ़ाने का काम करती है। ऐसे में इस तिथि में यात्रा कभी भी शुरू नहीं करनी चाहिए। लेकिन अगर आप नैऋत्य कोण की यात्रा करना चाहते हैं, अपने घर से पश्चिम दक्षिण दिशा में जाना चाहते हैं, तो जाइए, मूछ पे ताव देके जाइए, सफलता मिलेगी। शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि के दिन बिल्कुल यात्रा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये मृत्यु तुल्य कष्टकारी है।
इससे बहुत ही नुकसान होने की संभावना रहती है। इसीलिए मैं कहता हूं, या रिक्ता सर्वत्र निंद्यते, किसी भी कार्य के लिए चौथ, चतुर्दशी और नवमी तिथि को त्याग दें, क्योंकि इस तिथि में की गई यात्रा अशुभ मानी जाती है। शुक्ल और कृष्ण पक्ष की 10वीं तिथि के दिन से शुरू की गई यात्रा शुभ होती है। इस दिन योगिनी अग्निकोण में होती है, साउथ ईस्ट में होती है, और जब आप पूरब दिशा की यात्रा करेंगे तब भी आपका जय जयकार होगा और पश्चिम उत्तर दिशा की यात्रा करेंगे तब भी आपकी मनोकामना पूरी होगी। प्रॉपर्टी की खरीद बिक्री करनी हो या संपत्ति का बंटवारा करना हो या संपत्ति से संबंधित कोई काम हो, तो ऐसी यात्राओं की शुरुआत शुक्ल पक्ष या कृष्ण पक्ष की 10वीं तिथि से ही करें। इस बात का ध्यान रखें। इसमें एक चीज और ध्यान देने योग्य है, वो है दिक्शूल, जिसको कहते हैं दिशाशूल। तो आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा कि सोमवार और शनिवार को पूरब दिशा में दिशाशूल रहता है, मंगलवार बुधवार को उत्तर दिशा में दिशाशूल रहता है, रविवार और शुक्रवार को पश्चिम दिशा में दिशाशूल रहता है और बृहस्पतिवार को दक्षिण दिशा में दिक्शूल रहता है। इन दिनों में इन दिशा में यात्रा नहीं करनी चाहिए। लेकिन इसमें एक अपवाद है। अपवाद ये है कि बुधवार के दिन आप उत्तर दिशा की यात्रा कर सकते हैं, लेकिन 3 घंटे सूर्योदय से 3 घंटे रुक करके और घर से भोजन करके जब यात्रा आप करेंगे तब आपकी सारी मनोकामना पूरी होगी। लेकिन अगर बिल्कुल प्रातः में यात्रा करेंगे तो यात्रा नुकसानदेह होगी, ये भी जानना चाहिए। बुद्ध कहे हम बड़ा सयाना, बिना अन्न ग्रसे ना कर पयाना। 3 घड़ी जो 3 घड़ी पालहु मोही, सोने के छत्र छवामहु तो ही। बुद्ध कहता है कि अगर 3 घड़ी माने 72 मिनट इंतजार कर लीजिए हमारा और उसके बाद यात्रा करिए तो हम आपको सोने का छत्र बनवा देंगे, इतना सुख सुविधा आपको दे देंगे। तो बुधवार को यात्रा की जा सकती है, लेकिन भोजन करके और सूर्योदय से 72 मिनट कम से कम इंतजार करने के बाद ही यात्रा करनी चाहिए। जय मां विंध्यवासिनी।
और हमारे साथ Kaalchakra दर्शक नदीम जुड़ रहे हैं लखनऊ से। स्वागत है आपका नदीम जी, पूछिए क्या जानना चाहते हैं आप।
पंडित जी नमस्ते।
हाँ, सदा सुखी रहिए।
पंडित जी मेरा जन्मतिथि है 12/5/1999।
जी जी।
सरकारी नौकरी के बारे में पूछना है, किस विभाग में लगेगी या?
तो चलिए,
और एक मेरी बहन है 30 साल एज है कि सरकारी नौकरी के बारे में पूछना है दोनों के।
अच्छा चलो पहले आपके नौकरी के बारे में बता दूं। आपका प्रश्न लग्न का स्वामी मंगल है और आजीविका भाव का स्वामी सूर्य है। मंगल और सूर्य तृतीय एकादश की स्थिति में बैठे हुए हैं। अभी तो आपको सरकारी नौकरी मिलने में सन 2024 का फरवरी या मार्च तक का महीना लग सकता है। अभी और मेहनत करने की ज़रूरत है। जहाँ तक आपने अपने बहन के बारे में नदीम पूछा है तो उसके बारे में मैं बताना चाहूँगा कि <clears throat> बहन चूँकि आपकी आपसे बड़ी है, इसलिए आपके एकादश भाव का स्वामी बुध है, उससे दसम भाव का भी स्वामी बुध है। ये सिर्फ टीचर बन सकती हैं, दूसरी कोई नौकरी इन्हें नहीं मिलेगी। तो इसलिए अगर टीचर के क्षेत्र में प्रयास कर रही हैं तो सही दिशा है, और अगर टीचर के अलावा किसी दूसरे नौकरी के लिए प्रयास कर रही हैं तो शायद सफलता नहीं मिलेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। जय मां विंध्यवासिनी।
और आइए अब बात करेंगे राशिफल की। तो सिंह राशि का राशिफल क्या कहता है ये पंडित जी से जानते हैं। आज का उनका पूरा दिन कैसे बीतने वाला है जानते हैं।
देखिए, सिंह राशि से छठे स्थान में इस समय शनि, शुक्र, मंगल, चंद्रमा चार चार ग्रह स्थित हैं। ये बीमारी का स्थान है, रोग का स्थान है। ऐसे में जब चतुर्ग्रही योग बनेगा तो निश्चित रूप से बीमारी पर खर्चा बढ़ेगा। कामकाज की बात करूं तो सहकर्मियों का आपको, अधिकारियों का आपको सहयोग मिलेगा। आज सभी का सम्मान करिए। आज आपको तनाव से भी राहत मिलेगी। सावधानी आपके लिए यह है कि सरकारी संपत्ति को नुकसान न पहुंचाएं। किसी असहाय व्यक्ति की आपको मदद करनी चाहिए। शुभ अंक आपके लिए 7 है, शुभ रंग आपके लिए सफेद है। जय मां विंध्यवासिनी।
सिंह राशि के बाद इंतजार कर रहे हैं कन्या राशि के लोग, तो कैसी रहेगी इनकी आर्थिक स्थिति, कामकाज, रिश्ते और सेहत जानते हैं।
देखिए, कन्या राशि में यद्यपि कोई ग्रह इस समय विराजमान नहीं है, लेकिन सूर्य और बुध की पूरी दृष्टि कन्या भाव पर है, कन्या राशि में है। छठे स्थान में बृहस्पति जरूर है, लेकिन पंचम स्थान का शुक्र, शनि, मंगल, चंद्रमा इस बात का संकेत करता है कि आज आप खरीदारी में व्यस्त रहेंगे और खरीदारी पर खर्च भी करेंगे। अगर आपका व्यवसाय पार्टनरशिप में है तो साझेदारों से सकारात्मक संबंध बनेंगे। दोस्तों के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा। तनाव आपको बिल्कुल नहीं लेना है। अगर आप तनाव लेंगे तो बेवजह आपकी सेहत इससे प्रभावित होगी। आज महत्वपूर्ण फैसले टाल दें। नेत्रहीन लोगों की हो सकती है तो मदद करें। शुभ अंक आपके लिए 9 होगा, शुभ रंग आपके लिए केसरिया होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
तो चलिए, तिथियों की बात हम कर रहे हैं कि किन तिथि पर यात्रा शुभ है और किन तिथियों पर यात्रा को टाल देना चाहिए। तो बात करते हैं एकादशी, द्वादशी और त्रयोदशी तिथि की। तो इन तिथियों में किस तिथि को यात्रा के लिहाज से बेहतर माना गया है या फिर यात्रा में धन हानि करा सकती है, कारोबारी इन तिथियों का कैसे ख्याल रखें, पंडित जी इसके बारे में बताएं।
देखिए, आप लोगों को एक बात और बताना चाहता हूँ। जैसे ये तिथियाँ, ये योगिनी और ये चंद्रमा, ये कालवास, ये राहुकाल, ये सब तो ज़रूरी है, लेकिन आप बताइए, जैसे किसी महिला को डिलीवरी होनी है और उसकी तबीयत अचानक बिगड़ गई और आपको पूरब दिशा हॉस्पिटल में लेकर के जाना है, तो क्या आप वहाँ पर मुहूर्त देख करके रुक जाएंगे? नहीं जाएंगे। या किसी का विवाह पड़ा हुआ है और विवाह के दिन योगिनी गलत डायरेक्शन में है, तो क्या बारात लेकर नहीं जाएंगे? हमारे कहने का मतलब ये है, कभी कभी ऐसी कुछ चीज़ें होती हैं जो परम आवश्यक होती हैं, जिसमें मुहूर्त का विचार नहीं किया जा सकता। मुहूर्त का विचार कर, जैसे आपदा आ गई, बाढ़ आ गई, भागना है सबको बाढ़ में घर छोड़ करके, तो क्या कहेंगे आप? आज बाढ़ आई है, बृहस्पतिवार को दक्षिण में नहीं भागूंगा, दिशा शूल है, पानी में डूबेंगे, मरेंगे? नहीं। यद्यप शुद्धम लोक विरुद्धम ना करणीयम ना चरणीयम। अगर कोई इमरजेंसी या कोई आपातकाल का निर्माण होता है तो वहां न तो योगिनी का विचार करिएगा, न तो चंद्रमा का विचार करिएगा, न तिथि का विचार करिएगा, न बार का विचार करिएगा। जीवन कैसे सुरक्षित हो सकता है इसका विचार करके इस पर अमल कीजिएगा। और हाँ, एक चीज ऐसी आपको बताऊंगा कि आप मुहूर्त देखें या ना देखें, लेकिन मेरे बताए हुए उस चीज को अगर आप फॉलो करेंगे तो ताम के पत्र पे लिख के आपको दे सकता हूं कि आपकी मनोकामना पूरी होने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती है। बस यात्रा करते समय मेरी बस एक बात का ध्यान अगर आप रख करके यात्रा करें तो चाहे शुभ हो चाहे अशुभ हो, सफलता आपके कदमों में होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। और वो क्या है? वो ये है कि यदि आप तिथि, बार, नक्षत्र, मुहूर्त, लग्न, करण को बिना ध्यान दिए, घात चक्र को भी आपने ध्यान नहीं दिया है। हर राशि का एक घात चक्र होता है जिसमें तिथियां होती हैं, वार होता है, महीना होता है, नक्षत्र होता है। उन तिथियों में, उन वार में, उन नक्षत्र में विवाह, शादी, यात्रा वर्जित होती है। लेकिन अगर वो भी है तो भी आप जब भी यात्रा करना हो आपको, जब भी प्रस्थान करना हो आपको, आप अपना स्वर देखिए, कौन सी श्वास चल रही है, बाएं नाक से कि दाहिने नाक से। अगर बाएं नाक से श्वास चल रही है तो अपने घर के चौखट से बायां पैर पहले निकालिए और यात्रा शुरू करिए।
अगर दाहिनी नाक से सांस चल रही है तो दाहिना पैर चौखट से बाहर निकालिए और यात्रा शुरू करिए। ये उपाय सिर्फ एक छोटा सा उपाय सारी परिस्थितियों को आपके अनुकूल कर देगा। और जानते हैं, वीर भोग्या वसुंधरा, यह वसुधा आपको सुख देने के लिए मजबूर हो जाएगी। इसलिए इस एक बात को आप भी ध्यान में रखें और अपने आने वाली पीढ़ी को भी बताएं। सारे योग, ग्रह, नक्षत्र एक तरफ, स्वर विज्ञान के आधार पर किया हुआ कार्य एक तरफ होता है। जय मां विंध्यवासिनी। शुक्ल या कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि के दिन से शुरू हुई यात्राओं का सेहत पर बुरा असर नहीं पड़ता है। यात्री की सेहत अच्छी रहती है। ऐसे में इस तिथि को यात्रा लाभदायक होती है। शुक्ल और कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि के दिन शुरू की गई यात्रा धन लाभ कम करवाती है और खर्च बढ़ाती है। ऐसे में द्वादशी तिथि की यात्राएं लाभ कम और हानि का कारण ज्यादा बनती हैं। शुक्ल और कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि के दिन शुरू की गई यात्रा शुभ होती है। मुश्किल से यात्रा को त्रयोदशी तिथि शुभ बना देती है। इस तिथि को यात्रा के लिए सर्वे शुभा, हर प्रकार से शुभकारी माना गया है। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब हम बात करेंगे तुला राशि के राशिफल की और कैसे रहेगा आज इनका पूरा दिन, किन बातों का ख्याल रखना है तुला राशि वाले लोगों को, जानते हैं तुला राशि का राशिफल।
तो चलिए तुला राशि के जातकों का ट्रांजिट भी जान लीजिए भैया। आज तुला राशि के जातकों का ट्रांजिट ये है कि आपके राशि में केतु विराजमान है और आपके सुख स्थान में चार चार ग्रह हैं, शनि, शुक्र, मंगल और चंद्रमा। तो खर्च बढ़ने की संभावना तो बनी हुई है, खर्च बढ़ेगा, कारोबार में लाभ होगा और सहकर्मी आपके लिए सहायक भी होंगे, तो ये अच्छी बात है। आपका व्यवहार रिश्तों में खटास का कारण बन सकता है, इसलिए अपने एटीट्यूड पर, अपने घमंड पर, अपने व्यवहार पर आपको ध्यान देना चाहिए। दोपहर बाद सेहत में सुधार होगा। अगर सेहत में कुछ गिरावट है तो दोपहर बाद सुधार भी होगा। परिवार के साथ महत्वपूर्ण चर्चा जरूर करनी चाहिए। आपके लिए आज शुभ उपाय है, किसी भूखे व्यक्ति को भोजन कराना चाहिए। शुभ अंक आपके लिए 5 है, शुभ रंग आपके लिए जामुनी है। जय मां विंध्यवासिनी।
और चलिए अपनी चर्चा को हम आगे बढ़ाते हैं और अब बात करते हैं जिन तिथियों की, वो है चतुर्दशी, अमावस्या और पूर्णिमा। क्या ये तीनों तिथियां यात्रा करने के लिए सही हैं या फिर इन तिथियों में हमें यात्रा करने से बचना चाहिए? पंडित जी बताएं।
देखो, इतनी देर से बता रहा हूं और मुझे विश्वास है कि आप समझ भी गए होंगे। जैसे चतुर्दशी, शुक्ल और कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि के दिन से शुरू की गई यात्रा हमेशा नुकसान का कारण बनती है, क्योंकि ये रिक्ता तिथि है। रिक्ता सर्वत्र निंदते, रिक्ता का हर जगह निंदा की गई है, रिक्ता को कहीं ग्राह्य नहीं किया गया है, इसलिए नुकसान होता है। इस दिन की हुई यात्रा से, इस दिन की हुए कार्य से लाभ की उम्मीद नहीं होती है। यात्री बाद में पछताता है। पूर्णिमा तिथि के दिन यात्रा करने से अशुभ फल की प्राप्ति होती है। अमावस्या तिथि के दिन तो यात्रा करना ही नहीं चाहिए, केवल पितर कर्म करना चाहिए। यात्रा से हानि के योग बन सकते हैं। कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि के दिन शुरू की गई यात्रा शुभ फल देती है। कारण, शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तो नहीं शुभ फल देती है, तो कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा में ऐसा कौन सा चांद लग गया है कि वो फायदा देगी? उसका कारण ये है कि पूर्णिमा के बाद आती है कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा, और पूर्णिमा को चंद्रबल पूर्ण रूपेण अपने पूरी अवस्था में होता है, और प्रतिपदा के दिन भी उसकी अवस्था उतनी ही अच्छी होती है जितनी पूर्णिमा को होती है, उससे 1-2% कम अच्छी होती है। इसलिए ये चंद्रबल आपको यात्रा करने पर लाभ देगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। हाँ, प्रतिपदा को यात्रा करना अशुभ भी माना गया है शास्त्रों में, लेकिन कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा को यात्रा की जा सकती है। जय मां विंध्यवासिनी।
और आइए अब राशिफल में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों की। इनका आज का पूरा दिन कैसा बीतने वाला है और किन बातों का इनको आज खास ख्याल रखना है।
तो चलिए वृश्चिक राशि के जो जातक हैं उनको बताऊं कि आपके तृतीय भाव में चंद्र मंगल शुक्र शनि की स्थिति है और आपके सुख स्थान में बृहस्पति है, संतान भाव में सूर्य बुध की स्थिति है। इससे एक बात तो स्पष्ट है कि आज पैसों की बात सोच समझ करके आप किसी से करनी चाहिए। दूसरी बात, अगर कोई चीज़ आपके पास नहीं है तब किसी से कुछ देने की कमिटमेंट ना करें। जैसा मेहनत करेंगे वैसा आपको सफलता मिलेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। और विदेश से भी शुभ समाचार की प्राप्ति होगी। आज पूरे दिन सकारात्मक सोचें। आज यात्रा टालने में भलाई है। लाल चंदन का तिलक अपने माथे पर लगाएं। शुभ अंक आपके लिए 8 होगा, शुभ रंग आपके लिए पीला होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
अब धनु, मकर, कुंभ और मीन राशि वालों की किस्मत आज कैसी रहने वाली है और कौन से उपाय इनकी हर उलझन को सुलझा सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं धनु राशि वालों की। क्या कहता है धनु राशि का राशिफल।
हाँ, तो अब धनु राशि के जातकों को भी बताना चाहूँगा कि आपका राशि स्वामी बृहस्पति इस समय मकर कुंभ राशि में गोचर कर रहा है।
और आपके राशि से तृतीय स्थान में है। देखिए, वृश्चिक का स्वामी मंगल धन भाव में बैठा हुआ है, व्यय भाव का स्वामी होकर तो धन हानि हो सकती है, पैसे का एकाएक नुकसान हो सकता है। और प्रॉपर्टी या गाड़ी का कागज अगर आपने अभी तक व्यवस्थित नहीं रखा है तो उसको इत्मीनान से व्यवस्थित रख दें। परिवार में अनबन हो सकती है, छोटे बच्चों को लेकर के लड़ाइयाँ हो सकती हैं, इसलिए इन सब बातों को अवॉइड करें। छाती में जलन या दर्द की समस्या हो सकती है, ज़्यादा टेंशन ना लें। आज लेन देन में भी सतर्क आपको रहना चाहिए। आज बड़ों का आशीर्वाद लेना चाहिए और बड़ों का आशीर्वाद लेकर कोई नया काम शुरू करना चाहिए। इसी तरह से शुभ अंक आपके लिए 2 है, शुभ रंग आपके लिए लाल है। जय मां विंध्यवासिनी।
हमारे साथ Kaalchakra दर्शक आनंदी पाल जी जुड़ रहे हैं लखनऊ से। स्वागत है आनंदी पाल जी, पूछिए आप क्या जानना चाहते हैं पंडित जी से।
हाँ बोलिए।
पंडित जी, मैं अपने बारे में अपनी बेटी और बेटा के भविष्य के बारे में जानना चाहता हूँ। मेरी जन्मतिथि 1 जनवरी 59 है।
जी।
मेरी बेटी जिसका नाम निधि है, उसका जन्म 7 मई 1995 को दोपहर 2:47 पर है। और बेटा जिसका जन्म 4 दिसंबर 1998 है, समय है 8:30 बजे रात को। पंडित जी, मैं रिटायर हो चुका हूँ, अभी स्वस्थ हूँ। मैं कौन सा काम करूँ और मेरी बेटी को सरकारी नौकरी कब मिलेगी और उसकी शादी कब होगी? क्या मेरी बेटी मांगलिक तो नहीं है? बेटे को सरकारी नौकरी कब मिलेगी?
चलिए ठीक है, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि अब आप रिटायर हो गए हैं, आपको व्यवसाय करना चाहिए जनरल स्टोर का। कहीं किसी अच्छे लोकेशन में जनरल स्टोर की दुकान खोल लीजिए और उसमें साइबर कैफ़े का भी काम कर लीजिए। उससे आपको सफलता मिलेगी, उससे आपकी आजीविका अच्छे ढंग से चलेगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। जहाँ तक आपने अपने बेटी के बारे में प्रश्न पूछा है तो उसके बारे में बता दूं, शुक्र और शनि दोनों एक साथ हैं। नौकरी के लिए अगर लगी रहेगी तो थोड़ा समय ज़रूर लगेगा, लेकिन सफलता मिलेगी। हाँ, आपने एक बात जो पूछा है कि सरकारी नौकरी, देखो भैया, सरकारी और प्राइवेट नौकरी के लिए ज्योतिष में लिख के नहीं आता है। जब ज्योतिष बनी थी ना, उस समय न तो सरकारी और न तो प्राइवेट नौकरी की बात नहीं होती थी। उस समय आजीविका किस क्षेत्र में होगी इसकी बात होती थी। तो आपकी बेटी की भी आजीविका मुझे अच्छी दिखाई दे रही है। अब आप ये कहें कि सरकारी या प्राइवेट, तो इस बात में मैं नहीं पढ़ना चाहूँगा कि सरकारी या प्राइवेट। हाँ, बेटे का भाग्य अच्छा है, बेटा अगर मेहनत करे तो ये अच्छी सफलता हासिल कर सकता है। थोड़ा आलस्य का त्याग करे, सूर्य को अर्घ दे और आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करे तो कुछ अच्छी ऊंचाई तक ये जा सकता है। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब बारी आती है मकर राशि वालों की, तो चलिए बात करते हैं मकर राशि वालों के बारे में कि उनकी आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी, सेहत कैसी रहेगी और साथ ही किन बातों का इन्हें ख्याल रखना है आज के दिन।
देखिए, मकर राशि के जातकों को बताना चाहूँगा कि आपके राशि में चार चार ग्रह विराजमान हैं, जैसे चंद्रमा, मंगल, शुक्र और शनि। ये चार ग्रह आपकी राशि में हैं, तो धन लाभ की संभावना तो ऑटोमेटिक बनी हुई है। प्रॉपर्टी से जुड़ा कोई नया काम आप शुरू कर सकते हैं। दोस्तों और परिवार को आपको समय देना चाहिए। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। आज वाद विवाद से दूर रहिए। शुभ उपाय है किसी जरूरतमंद व्यक्ति को वस्त्र दान करें। शुभ अंक आपके लिए 5 होगा। शुभ रंग आपके लिए गुलाबी होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
और आइए अब जान लेते हैं कुंभ राशि का राशिफल।
देखिए, कुंभ राशि के जातकों को बताना चाहूँगा कि जो ग्रह स्थिति है, जो ग्रहचार है, उसके आधार पर जो शनि की व्यय भाव में स्थिति है, वो इस बात का संकेत करती है कि आपका फिजूल खर्च बढ़ेगा, कार्य में सफलता मिलने में देरी होगी और बेवजह परिवार में वाद विवाद हो सकता है। अगर आपके पिता बुजुर्ग हैं तो आपको अपने पिता का स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। वाणी पर संयम रखें। हल्दी या केसर का तिलक अपने माथे पर लगाएं। शुभ अंक आपके लिए 6 होगा। शुभ रंग आपके लिए हरा होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
और कैसा रहेगा मीन राशि वालों का आज का पूरा दिन, साथ ही आरती करने के बाद क्यों छिड़का जाता है शंख का जल, ये जानेंगे हम पंडित जी से। चलिए अब जल्दी से आज के स्पेशल सेगमेंट की शुरुआत करते हैं। पंडित जी, अक्सर हमने ये देखा है कि आरती के बाद खासतौर पे मंदिरों में तो ये देखने को मिलता ही है कि शंख से पानी छिड़कते हैं और सभी भक्तों पर वो पड़ता है और हम ये महसूस करते हैं कि हमें आशीर्वाद मिला। इसके पीछे का क्या कारण है?
देखिए, ऐसा है, शंख से जो जल छिड़का जाता है इसके पीछे एक तो वैज्ञानिक कारण है। ज्यादातर शंख में रखा हुआ जल लोगों पर छिड़का जाता है। ब्रह्मवैवर्त पुराण के अनुसार शंख में जल भरकर देव स्थान अर्थात देवी देवताओं के सामने जब रखा जाता है और उससे सभी पूजा सामग्री शुद्ध की जाती है, तो शंख में गंधक, फास्फोरस और कैल्शियम की मात्रा होती है। इस पर अर्धचंद्राकार चंदन का तिलक लगाने से इसमें रखा जल शुद्ध और शीतल हो जाता है।
जब इस शंख में रखा जल लोगों में छिड़का जाता है तो सभी वस्तुएं शुद्ध होकर, रोगाणु रहित होकर शुद्ध हो जाती हैं। इसका लाभ सभी को मिलता है। देखिए, ये ओरिजिनल शंख की बात है। ओरिजिनल शंख की आप पहचान कैसे करेंगे कि ओरिजिनल शंख है? शंख खरीदना हो जब तो उसको लीजिए, अपने दाहिने कान के पास लगाइए। अगर उसमें सू जैसी आवाज आती हो, अनवरत एक आवाज आती हो कान के पास, तब तो वो सही है। और अगर आवाज नहीं आती है तो इसका मतलब कि वो आर्टिफिशियल ढंग से, पेरिस या प्लास्टर से, कृत्रिम ढंग से बनाई हुई शंख है, वो समुद्र से निकली हुई शंख नहीं है। अगर समुद्र से निकलेगी शंख तो उसको कान के पास अगर आप लगाएंगे तो उससे आवाज आएगी, चाहे वो बजने वाला शंख हो और चाहे वो दक्षिणावर्ती न बजने वाला शंख हो, दोनों में ये अवस्थाएं आपको प्राप्त होंगी। तो शंख की ओरिजिनलिटी जान करके भी आप शंख लेने में सफलता हासिल कर सकते हैं। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब राशि श्रृंखला की आखिरी राशि मीन राशि की बात करेंगे। जानते हैं आज उनका भाग्य कितना मजबूत है।
चलिए, मीन राशि में सूर्य और बुध की स्थिति है। कहना यही चाहता हूं कि सूर्य आपके छठे भाव का स्वामी होकर के आपके राशि में विद्यमान है, लेकिन आपके धन भाव का स्वामी मंगल बहुत ही अच्छी स्थिति में एकादश भाव में है, जो इस बात का संकेत कर रहा है कि चाहे जितने व्यवधान आएंगे लेकिन धन लाभ होकर रहेगा। नया काम शुरू करने के लिए, अगर आप नया काम शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए नया काम शुरू करने के लिए अनुकूल समय है, दिन अच्छा है। और रिश्ते आज अपनों से भी कलेश आपका हो सकता है। मानसिक बाधा में, मानसिक शांति में बाधा आएगी, तनाव बढ़ सकता है। तो विरोधियों से सावधान रहिएगा। गुलाब का फूल पूजा घर में रखिएगा। शुभ अंक आपके लिए 1 होगा, शुभ रंग आपके लिए लाल होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
तो पंडित जी, यात्रा करने से पहले किन बातों का ख्याल रखना चाहिए उसके बारे में आपने विस्तार से हमारे दर्शकों को बताया है। हमें उम्मीद है कि इसका लाभ वो उठाएंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो हम उम्मीद करते हैं आपको हमारा आज का विषय बहुत पसंद आया होगा। कल फिर एक नए विषय और आपकी परेशानियों को दूर करने के लिए ढेरों उपाय लेकर आएंगे हम पंडित suresh pandey जी के साथ। तब तक Kaalchakra की पूरी टीम को दीजिए इजाजत, लेकिन देश दुनिया की खबरों के लिए देखते रहिए News24. नमस्कार।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.